Australian cricket board 2009 में pink test match का एक सिलसिला शुरू करता है, जिसके तहत Sydney Cricket Ground में साल का जो पहला टेस्ट होता है वो pink test match कहलाता है। उस दिन दोनों टीमें pink कैप्स पहनती हैं, पूरा ग्राउंड ही pink में नहलाया होता है, हत्ता कि जो stumps भी इस मैच के दौरान इस्तेमाल होती हैं वो pink होती हैं। हुआ कुछ यूं कि 2005 में Australia के अजीम cricketer Glenn McGrath की बीवी Jane को breast cancer की तशखीस होती है। उसके बाद Glenn McGrath पूरी दुनिया में breast cancer से मुतल्लिक अवेयरनेस के लिए Glenn McGrath foundation का कायम करते हैं। 2008 में Glenn McGrath की बीवी Jane breast cancer की वजह से इंतकाल कर जाती हैं, लेकिन 2005 से लेकर 2008 तक Glenn McGrath Australian cricket board से इस सिलसिले में बातचीत भी करते हैं कि पूरी दुनिया में breast cancer से मुतल्लिक अवेयरनेस के लिए Australian cricket बोर्ड को भी काम करना चाहिए। और इसी वजह से 2009 में Australia और जनूबी अफ्रीका के दरमियान जो पहला मैच सिडनी में खेला गया वो तारीख का पहला pink test match कहलाया गया, जिसमें पूरा ग्राउंड ही गुलाबी हो गया था। उसके बाद हर साल Sydney Cricket Ground में जो भी मैच होता है वो pink ही कहलाता है। कल जब पाकिस्तान और Australia की टीम तीसरी और आखिरी test match के लिए Sydney Cricket Ground में उतरेंगी तो पूरा स्टेडियम गुलाबी होगा, बल्कि दोनों टीमों ने गुलाबी रंग की कैप्स भी पहनी होंगी, बल्कि यहाँ पर stumps भी गुलाबी ही इस्तेमाल होंगी। और test match का जो तीसरा दिन होगा, जो लेडीज इनक्लेव होगा, उसे Glenn McGrath की बीवी Jane के नाम पर टेम्परेरी तौर पर किया जाएगा। कहा जाता है कि इस pink test match campaign ने 22 मिलियन अमरीकी डॉलर से ज़्यादा इकट्ठा करने में मदद की है और पूरी दुनिया में breast cancer की अवेयरनेस और इससे अफेक्टेड लोगों के काम के लिए बहुत काम किया है। पाकिस्तान और Australia के दरमियान सिडनी का ये test match सोलहवां pink test match होगा। इससे पहले जो 15 टेस्ट मैचेस खेले गए हैं उसमें से 8 Australia ने जीत रखे हैं, 6 में Australia ड्रॉ करने में कामयाब रहा। सिर्फ एक ही टीम इंग्लैंड ऐसी है जिसने 2011 में pink test match में Australia को शिकस्त दी है, यानी कि सिर्फ Australia एक ही pink test match पूरे 16 एडिशन में अभी तक हार चुका है। इस मैच का क्या नतीजा निकलता है वो देखने वाला होगा। इजाजत दीजिएगा, अगर अच्छा लगे तो डब्ल्यू पी Qasim Saleem को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा।